Hello student, today I will explain the mountain and the squirrel from poetry. First lesson of 9th class, this poem composed by Ralph Waldo Emerson. At first I will brief about the poem and I will explain line by line in Hindi. Let's start about the poem. This poem is a dialogue between a mountain and a squirrel. यानि कि जो ये पोएम है, ये एक conversation है, एक बातचीत है, Mountain and Squirrel. Mountain यानि परवत, Squirrel and Glary. यानि कि गिलहरी और परवत के बीच में एक conversation हुआ है. The mountain in a touring bigness looks down upon the squirrel and call it a little prick. तो जो mountain है, वो अपनी जो बड़ा है mountain, उसको अपने बड़े होने पर बहुत जादा, घमंड है, बहुत प्राउट है. तो वो जब किलहरी को देखता है, तो बहुत वो छोटी है, कद में छोटी है, तो उसके उपर वो comment करता है, और उसे little prick कहके पुकारता है. तो little prick means तुच, बहुत छोटी, तो वो उसको इस तरह से पुकारता है, the squirrel justify its existence, existence means आस्तित, तो जो squirrel है, वो अपने आस्तित को justify करती है. In God's creation, both the big and small and the rich and the poor have a definite quality and a definite place. तो वो कहती है, कि जो God का creation है, God ने जिसको भी बनाया, जितने लोगों को भी बनाया है, चाहे वो बड़े हों, छोटे हों, rich हों, poor हों, सभी की अपनी एक अलग quality है, and सभी का अपना अलग एक इस्थान है, एक निश्चित इस्थान उन्होंने सभी को दिया हुआ है. तो कैसे वो अपने आपको justify करती है, उसको हम देखते हैं इन लाइन्स में, the mountain and the squirrel, the mountain and the squirrel had a quarrel, यानि कि परवत और गिलहरी के बीच में जगडा हुआ, quarrel means होता है, जगडा होना तो जगडा हुआ, and the former called the letter little prick, former means पहले का, letter means बाद, बाद का, little prick, यानि कि वही छोटा, बहुत छोटा, बहुत तुच, तो पहले वाले ने, दूसरे वाले को, या आप कह सकते हैं कि mountain ने, गिलहरी को little prick कहकर पुकारा, तुच कहके पुकारा, बन replied, तो जो बन वर्ड यूज हुआ है, यह squirrel के लिए हुआ है, तो squirrel ने reply किया, you are doubtless very big, कि आप doubtless नि संदे हैं, कि इसमें कोई संदे नहीं कि आप बहुत बड़े हैं, but all sorts of things and weather must be taken in together to make up a year and a spare, कहती है कि इसमें कोई संदे नहीं हैं कि आप बड़े हैं, लेकिन इस दुनिया में जितनी भी छोटी से छोटी चीज़े हैं and weather और जितने भी मौसम हैं, जाए वो summer हो, winter हो, autumn हो, spring हो, जितने भी मौसम हैं, जब वो साथ साथ होते हैं, together में साथ साथ होते हैं, to make up a year, तो एक साल बनाते हैं and a spare, और एक spare बनाते हैं, ब्रभान बनाते हैं, इस पूरी दुनिया को आप कह सकते हैं, बनाते हैं and I think it no disgrace to occupy my place, if I am not so large as you, you are not so small as I, तो उसमें क्या कहा, and I think it no disgrace, मैं समझते हूं, disgrace मतलब शर्म की बात, मैंनी सोचते हूं कि इसमें कोई शर्म की बात है, to occupy my place, यानि कि जो occupy मतलब गेरना है, प्लेस इस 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 में मुझे दिया है, God नहीं, जितने स्थान में, जितनी बड़ी मैं हूं, जो मेरा आस्तित्त है, मुझे नहीं लगता कि इसमें कोई शर्म की बात है, if यदी, I am not so large, large में बड़ा, as you, अगर मैं तुम्हारी तरह बड़ी नहीं हूं, you are not so small as I, तो तुम भी तो मेरी तरह छोटे नहीं हो, and not have a so spry, spry means sportive, बिल्कुल active, जो शीला, फुर्तीला, ठीक है, तो हो कहती है, और तुम तो मेरे आधे भी फुर्ते लेनी हो, जितनी मैं फुर्तीली हूं, तुम उसके आधे भी नहीं हो, I will not deny you make a very pretty squirrel track, I will not deny मतलब इंकार करना, मैं इस बात से इंकार नहीं करती हूं, you make कि तुम बनाते हो, a very pretty squirrel track, एक बहुत खुबसूरत रास्ता गिलहरी के लिए, ठीक है, वो कहती है, मैं नहीं इंकार करती कि तुम एक बहुत खुबसूरत रास्ता गिलहरी के लिए बनाते हो तो talents differ, लेकिन उसमें कहा कि जो योगिताई हैं, वो अलग-अलग हैं, जो abilities हैं, वो different-different हैं, सब की qualities अलग हैं, all is well, सब कुछ बहुत अच्छा है, and wisely put, तो, अगर मैं बुद्धिमानी के साथ कहूं, तो सारी ही चीज़ें, जो इस संसार में हैं, वो बहुत ही wisely placed की गई हैं, If I can't carry forest on my back, carry मतलब ले जाना, forest means jungle, back means back पे, peat पे, तो if I can't carry forest on my back, अगर मैं अपनी peat पर jungle को नहीं ले जा सकती, neither can you crack a nut, तो तुम भी, neither मतलब ना तो, क्रेक मतलब, क्रेक तोड़ना, nut, अख्रोट, तो तुम भी मेरी तरह अख्रोट को नहीं तोड़ सकते, ओके, तो इस तरीके से, गिलहरी ने अपने existence, मतलब जो उसका place है इस word में, जो God ने उसको place दिया है, उसको उसने justify किया mountain के सामने, और उसने बताया कि, मतलब जो इस lesson से moral आता है, वो यह कि, किसी को भी डिस्करिज नहीं करना चाहिए, और किसी को भी insult नहीं करना चाहिए, क्योंकि God ने जितने लोगों को इस संसार को बनाया है, और इस संसार में जो भी चीज़े हैं, चाहे वो छोटी हो, चाहे बड़ी हो, अमीर हो, गरीब हो, सारे ही बात को इसमें, जिस्त, क्लियर किया है, कि जो उसका प्लेस है, वो उससे बिल्कुल भी, बिल्कुल भी नहीं समझती कि उसमें कोई अपमान की बात है, वो बहुत खुश है, अपनी अस्तितों से, ओके स्टूरेंट, तो होब की लाइन्स आपको क्लियर होई होगी, ये कॉ कोई भी प्रॉब्लम होती है, तो you can comment me, and you can ask me, okay, next chapter के साथ, मैं फिर आती हूँ, till then, goodbye and take care.